आए हम अब ये वैल्यू एडेड स्टेटमेंट को देखते हैं, क्योंकि ये भी एक स्टेटमेंट है जो अब ऐड ऑन हो रही है बहुत सारी कंपनीज़ की एनुअल रिपोर्ट्स में। ये स्टेटमेंट क्या है? Basically is derived from financial statement, यानी जो ऑलरेडी स्टेटमेंट बनी हुई है आपकी, उन्हीं में से डाटा आएगा और उससे फिर हम एक नई statement which is called value added statement create करेंगे। डिटेलिंग दी वेल्थ क्रिएटेड, यानी स्टेटमेंट में हम ये देखेंगे कि कंपनी ने कितनी वेल्थ जनरेट की है ड्यूरिंग द पीरियड। अब ये वेल्थ इन द सेंस ये नहीं है कि वो रुपयों की शक्ल में नज़र आएगी, आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ही में से नज़र आएगा कि हमने कितना बनाया, कितना बचाया और किस किस को क्या मिला। तो value added by the company during the year, हमें देखना ये है कि हमने कितना वैल्यू ऐड किया है ड्यूरिंग द ईयर। मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूँ इसे कि आप अगर कोई चीज़ बाहर से लेकर आ रहे हैं ये, तो उसमें आपने ये देखना है कि हमने इसको कन्वर्ट करने में क्या वैल्यू ऐड किया। Let me put this way कि आप अगर धागा बनाते हैं तो कॉटन आप बाहर से ख़रीदते हैं, तो धागे की जो प्राइस आपको मार्केट से मिलेगी, सेल्स करेंगे, तो उसमें से आप कॉटन की प्राइस माइनस कर दें। और अगर आप धागा, आप कपड़ा बना रहे हैं तो कपड़ा बनाने के लिए धागा आपको स्पिनिंग मिल से लेना पड़ेगा, तो कपड़े की जो सेल्स वैल्यू है उसमें से धागे की वैल्यू निकाल दें तो वो वैल्यू एडिड कहलाएगी। और दूसरी बात, गुड्स एंड सर्विसेज अगर कोई ऐसी हैं जो आप बाहर से लेकर आ रहे हैं और वो भी उसमें से माइनस करना होंगी आप, क्योंकि वो भी आपकी इंटरनली एफर्ट से जनरेट नहीं हो रही हैं। तो हमने ये देखना है कि हमारी कंपनी ने क्या वैल्यू ऐड की है। तो दैट्स वाई कि अगर हम रेवेन्यू से cost of goods and services minus कर दें जो आउटसाइड से आ रही हैं, तो वो हमारी वैल्यू एडिड कहलाएगी। So revenue generated during the year minus the goods and services bought from the outside the entity. बहुत शोर है आजकल वैल्यू एडिशन का, और हम कहते भी हैं कि वैल्यू ऐड करके भेजें, रॉ मटेरियल कोई ना सप्लाई कर दें बाहर, बल्कि उसमें आप वैल्यू ऐड करें, कपड़ा बनाएं, शर्ट बनाएं, फिर बेचें, तो that is value added. The importance of this report is that how the value added is allocated, यानी इम्पोर्टेंट है इसमें ये कि जो वैल्यू एडिड हुई है।
वो किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हुई है, फिर उसमें किस किस ने कितना कितना शेयर लिया है, ये इम्पोर्टेंट है। लेकिन so many factors are working in a company जो वैल्यू एडिशन कर रहे हैं। तो अब क्वेश्चन अराइज कि सबने अगर एफर्ट्स की है वैल्यू एडिशन में तो हर एक हिस्से में क्या आया। वो एक वर्ड यूज़ हुआ था हमने अकाउंटिंग में, इक्विटेबल, तो वो हर एक को उतना मिलना चाहिए जितने का वो हकदार हैं। तो जो इम्पोर्टेंट थिंग है कि जो वैल्यू एडिशन हुई है उसकी डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हुई, उसकी एलोकेशन कैसे हुई है, that is the important thing. और इसमें जो इम्पोर्टेंट ग्रुप्स आते हैं उसमें आपके एम्प्लॉयज़ नंबर वन पे आते हैं मेरे हिसाब से तो, क्योंकि देखिए ना वो दिन रात काम करते हैं, तीन तीन शिफ्टों में काम करते हैं, और एम्प्लॉयज़ में हर वो पार्टी शामिल है जो कंपनी से सैलरी ड्रॉ करता है, वेजेस लेता है, वो एम्प्लॉय कहलाएगा। सप्लायर्स जो आपको रॉ मटेरियल सप्लाई करते हैं, लेकिन वो रोक दें सप्लाई करना, बात ख़त्म हो जाएगी, मुश्किल हो जाएगा। तो आपने देखना है कि आपने सप्लायर्स के लिए जो कंट्रीब्यूशन की उसमें सप्लायर का शेयर क्या है। इसी तरह प्रोवाइडर ऑफ फाइनेंस, आपने लोन वगैरह ले रखे हैं, बैंकों से लिया हुआ है, मुदारबात से लिया हुआ है, और जहाँ से भी किसी ने फाइनेंस किया हुआ है आपको, देखिए इसमें शेयर होल्डर शामिल नहीं है, लोन प्रोवाइडर्स हैं, तो उन्होंने जो पैसे आपको दिए उन वो भी ये देखना चाहते हैं कि हमारे पैसे से कितनी आपने वैल्यू एडिशन की और हमें उसमें से क्या मिला है। तो दैट इज़ लेंडर्स। और गवर्नमेंट, उनको टैक्सेस में क्या मिल रहा है, सारे टैक्सेस ऐड कर लें कि उनको क्या मिल रहा है। तो ये भी देखना पड़ता है कि इतनी वैल्यू एडिशन में तो इतना पोर्शन तो टैक्स ले गया, गवर्नमेंट ले गया। हमारे यहाँ कहा जाता है कि जी गवर्नमेंट बहुत सारे टैक्स ले जाती है, हालांकि देखना पड़ेगा कि जो वैल्यू एडिशन है उसमें उसका शेयर कितना है। सोसाइटी के बारे में अगर आप कोई डोनेशंस वगैरह कर रहे हैं, कोई ऐसा रिफाई काम कर रहे हैं, तो उसके उसमें आप कितना पैसा दे रहे हैं वो भी आपको दिखाना पड़ेगा। शेयर होल्डर्स को तो जनरली हम डिविडेंड ही देखें। अब ये डिविडेंड्स वो कैश की शक्ल में है या बोनस की शक्ल में है, लेकिन वो डिविडेंड ही मिलता है उनको, और इसके लिए वो वेट करते हैं पूरा साल। तो बेसिकली कहते तो हम ये हैं कि ओनर्स तो शेयर होल्डर्स हैं और उनको आप देते हैं साल के आखिर में, और वो भी प्रोपोर्शनलिटी देखेंगे कि कितना उनको मिल रहा है। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है। और फिर सारे का सारा डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते जो वैल्यू एडिशन हुई है, उसका कुछ पोर्शन रिटेन करते हैं फॉर द एक्सपेंशन पर्पस। और ये बहुत ज़रूरी है भाई, अगर आप सौ रुपये कमा रहे हैं तो कम से कम दस रुपये बचाएं ज़रूर, ताकि कल ज़रूरत पड़ती है तो आपको बाहर ना जाना पड़े, उसी को यूटिलाइज़ कर लें। तो ये जो एक्सपेंशन के लिए आप थोड़ा सा पैसा बचाते हैं, that is also very very important. Thank you very much.